CorporateRadar में आज हम J.B. Pharma पर फोकस करेंगे। 1976 में ये कंपनी शुरू हुई। J.B. Pharma हाइपरटेंशन सेगमेंट की दिग्गज कंपनी है। वहीं मेडिकेटेड और हर्बल लॉजेंस बनाने वाली टॉप पाँच कंपनियों में से एक J.B. Pharma है। अमेरिका समेत दुनिया के कई देशों को फॉर्मुलेशन एक्सपोर्ट्स भी करती हैं। हाल ही में खबरें आई हैं कि कंपनी भारत और नेपाल के लिए ग्लेनमार्क फार्मा से Razel फ्रेंचाइजी का अधिग्रहण करेगी। आपको बता दें कि Razel कार्डियोवास्कुलर सेगमेंट में काम करती है, तो इस डील से कंपनी को आय में कितनी वृद्धि की उम्मीद है, फंडिंग कैसे होगी, मौजूदा ऑर्डर बुक कैसी है और आगे क्या विस्तार योजनाएँ हैं, आउटलुक किस प्रकार का है, सब पर हम डिटेल में बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए कंपनी के CEO और whole time director Nikhil Chopra sir हमारे साथ जुड़ चुके हैं। Mister Chopra sir, good afternoon, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पे। सर, सबसे पहले तो हर कोई इस डील के बारे में ही जानना चाह रहा है, किस प्रकार की सिनर्जीज बनते हुए देख रहे हैं और इस अधिग्रहण को फंड करने की प्लानिंग क्या है?
नेहा, सबसे पहले तो धन्यवाद आपके शो में इनवाइट करने के लिए। जो हमने डील अनाउंस की है, ये बेसिकली कार्डियोलॉजी सेगमेंट में है, lipid lowering agent, rosuvastatin molecule है, उसके कॉम्बिनेशंस हैं। हमने ये 60 करोड़ का रेवेन्यू, जिसमें 80% ग्रॉस मार्जिन है, 314 करोड़ में हमने परचेस किया है। अगर सिनर्जी की बात की जाए तो आपने जो बताया अभी तक हम हाइपरटेंशन में एक एडमायरेबल प्लेयर हैं in the world of hypertension with our Cilacar and Nicardia, हमारे जो बड़े ब्रांड है। इक्वली जो हमने लास्ट एक एक्विजिशन किया था in the in the field of heart failure, जो हमारा सैक्यूबिट्रिल वालसार्टन जो ब्रांड है अज़माडा, और जो हमने गाइड किया था मार्केट को कि हम हमारा क्रॉनिक मार्केट शेयर इंडिया में बढ़ाना चाहते हैं, उसी लाइन में हमने ये डील अनाउंस की है और हमने ये प्रोडक्ट परचेस किए हैं ग्लेनमार्क फार्मा से। ये प्रोडक्ट 60 करोड़ का रेवेन्यू लो सिंगल डिजिट से ग्रो कर रहा है और हम जिस तरह से अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, overall rosuvastatin as a molecule और कॉम्बिनेशन, ये 2,500 करोड़ का मार्केट है और हमारा market share two and half to three percent है Razel ब्रांड, Razel ब्रांड और अदर फॉर्मुलेशन के साथ। तो हम देख रहे हैं कि एक दो पहले एक साल में ट्रांजिशन में शायद हम लो डबल डिजिट से ग्रो करें, बट आगे जाते हुए हम देख रहे हैं कि इसको हम मिड टीन से कैसे ग्रो किया जाए। तो ये हमारा ओवरऑल जो एस्पिरेशन है कि हम हम हमारा मार्केट शेयर क्रॉनिक मार्केट में बढ़ाएँ, तो हाइपरटेंशन, हार्ट फेलियर और अब lipid lowering agent. So we are in line in line of our guiding principle in terms of हमको क्या आगे इंडिया मार्केट में करना है।
फिलहाल में हमने देखा है कि इस प्रकार से इससे जुड़ी समस्याएँ काफ़ी निकल कर आई हैं, तो क्योंकि आप प्लेयर्स हैं, बड़े प्लेयर्स हैं इस पूरे एरिया में, सेगमेंट में, सर मुझे ज़रा एक आइडिया दीजिए, ये जो कार्डियोवैस्कुलर का सेगमेंट है पूरा, ये मार्केट साइज कितना है सर इसका?
हाँ जी।
सो, अगर देखा जाए तो ये मार्केट साइज है तेईस हजार करोड़ का। हम थर्टींथ रैंक कंपनी थे 2020 में विद सिलाकार एंड निकार्डिया जो हमारा ब्रांड था।
जी।
साढ़े छह सौ करोड़ के आसपास हमारा बिजनेस था। हमने जब अजमाड़ा एक्वायर किया है जो सैक्यूबिट्रिल वालसार्टन हार्ट फेलियर में लास्ट ईयर, हमारा रैंक थर्टीन से बढ़ के इलेवेंथ हो गया।
ओके।
और अब Razel के साथ हमारा जो रैंक है अब वो एट्थ हो गया है। तो हमारा ओवरऑल रेवेन्यू अब Razel मिला के साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास है। तो ओवरऑल बर्डन ऑफ डिजीज बहुत हाई है। कार्डियोलॉजी, लाइफस्टाइल डिजीज जो है, हंड्रेड मिलियन पेशेंट्स सफर करते हैं overall with the burden of disease in the field of cardiology में विद इन हाइपरटेंशन है, अपना इसका प्रॉब्लम है, आपका लिपिड स्टेटिन्स का प्रॉब्लम है, ट्राइग्लिसराइड्स का प्रॉब्लम है। तो ओवरऑल now देखा जाए तो जिस तरह से हम हमारा प्रेजेंस बढ़ा रहे हैं, तो हमारे लिए बहुत बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी कि हम कैसे हिंदुस्तान में ज्यादा से ज्यादा पेशेंट को हमारे क्वालिटी प्रोडक्ट्स जो J.B. कंपनी बनाती है, उसे कैसे हम उनको with the help of doctor community उनको अच्छा ट्रीटमेंट मिले।
ओके सर, अब इससे पहले कि मैं अगला सवाल पूछूं, बस एक कॉन्फर्मेशन चाहिए था। आपने कहा तेईस हजार करोड़ का मार्केट है ना sir? Twenty three thousand.
Twenty three thousand. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
Okay okay ठीक है सर। इनफैक्ट ये जो पर्टिकुलर सेगमेंट जिसकी आप बात कर रहे थे, भारत में भी हम देख रहे हैं इससे जुड़े केसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, मैं उस पर भी आऊँगी, लेकिन फिलहाल मैं समझना चाह रही थी कि ये जो सेगमेंट है, पहले तो बधाइयाँ, आप बहुत तेज़ी से इसमें रैंक वाइज ग्रो करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन क्या चैलेंजेस आपको लग रहे हैं गोइंग फॉरवर्ड? केपेक्स किस प्रकार से बढ़ाने की योजना है?
सो चैलेंजेस अगर देखा जाए तो जो हमने क्रिटिकल मास एक्वायर किया है हाइपरटेंशन में, उसकी बात मैं कर सकता हूँ।
जी।
हमारा अब नेक्स्ट स्टेप है कि हम पेशेंट को कैसे मेडिसिन से ज्यादा एडहेयर करा पाए, पेशेंट कैसे मेडिसिन लॉन्ग टर्म कंटिन्यू कर पाए and and patient can live quality life. Just to give you example, हमारा एक प्रोडक्ट है निकार्डिया निफेडिपिन, जिधर हमारा वो भी वो भी हाइपरटेंशन के लिए ट्रीट, अनकंट्रोल हाइपरटेंशन के लिए ट्रीट किया जाता है पेशेंट को उससे। हमारे पास निकार्डिया प्लेन थर्टी और सिक्सटी है, बट हमने इंक्रीमेंटल इनोवेशन करके निकार्डिया एक्सेल थर्टी, सिक्सटी और अब नाइन्टी भी इंट्रोड्यूस करेंगे, which is once a day, so better patient compliance. How we, हमारा जो नेक्स्ट स्टेप्स हैं कि हम कैसे कंज्यूमर से बात करें और इनका एडहेरेंस बढ़ाएं, so they can live a very good quality life. अगर कैपेक्स की बात की जाए तो ओवरऑल ये प्रोडक्ट हम we will continue to procure from Glenmark as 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 arrangement which is been done, और there are other other partners जो हैं जो हमको बना के दे सकते हैं। तो कैपेक्स का इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट है नहीं अभी हाल फिलहाल।
ओके सर, मार्जिन्स पे थोड़ा फोकस कर लेते हैं। आपने गाइडेंस 24-26 परसेंट के आसपास दी थी, 23 परसेंट के आसपास आपने दूसरी तिमाही में अचीव किया है। सर आगे मार्जिन्स को लेकर क्या गाइडेंस रहेगी?
हाँ जी।
सो मार्जिन्स हमने हम 24 से 26% में डिलीवर कर पाएँगे because there because अगर आप देखा जाए जिस तरह से ओवरऑल ग्लोबल मार्केट बिहेव कर रहा है, जिस तरह से अभी थोड़ा सॉफ्टनेस हुआ है फ्रेट प्राइसेस में, but RMPM procurement still challenges हैं, तो कभी आप देखेंगे हमारा मार्जिन 24% होगा and and if there is softness and we get the benefit, तो we can we can go at the peak of 26% margin.
Okay
But हम मेजर मेजोरिटी देख रहे हैं कि कैसे मार्जिन को एनहांस किया जाए with better market beating growth. जो आपने बताया कि हमारा जो ग्रोथ है इंडिया मार्केट में, अगर आप देखें कि we are the fastest growing company और अगर आप आईएमएस के फिगर्स देखें नवंबर के, मार्केट का ग्रोथ अच्छा था 16-17% एंड हम भी ग्रो कर पाए 30% से। और अब हमारा rank for the month of November before this deal is now 22nd rank company.
okay okay
So हम देख रहे हैं कि कैसे हमारा ओवरऑल रैंक इंप्रूव किया जाए। हमारे जो हमारे जो बड़े ब्रांड्स हैं इंडिया में, सिलाकार, निकार्डिया, रेंटेक, मेट्रोजिल, स्पोरोलैक जो हमने प्रोडक्ट एक्वायर किया है, प्रोबायोटिक, अजमाडा और अब Razel, कैसे इन बड़े ब्रांड्स को और बड़ा बनाया जाए, हाउ क्लोजली हम हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के साथ काम करें, कैसे उनसे मेडिको मार्केटिंग और एक्टिविटीज करें जिससे more and more patients get the benefit of the medicines that we manufacture and market.
हाँ। Chopra sir, आपने ब्रेक पर जाने से पहले ये इस बात का जिक्र किया था कि किस प्रकार से आपने बहुत सारे ब्रांड्स को एक्वायर किया है, तो मेरा इसमें दो सवाल है। पहला तो ये कि किस प्रकार के ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक ग्रोथ आप इस वित्त वर्ष में और अगले वित्त वर्ष में देख रहे हैं, और क्या ये जो ब्रांड एक्विजिशन का सिलसिला है ये अगले साल भी जारी रहेगा?
सो हमारा जो ग्रोथ हम रिपोर्ट करते हैं, it's a mix of organic and inorganic. अगर देखा जाए तो हमारा overall organic growth is around 18 to 20% और 8 से 10% ग्रोथ हमारा इनऑर्गेनिक एक्विजिशन की वजह से। हमारे तीनों इनऑर्गेनिक जो हमने एक्वायर किए हैं brand assets, those are doing very well. अगर आप देखा जाए देखें तो हमारा जो हमने सेंजाइम जो पोर्टफोलियो एक्वायर किया था प्रोबायोटिक में, जब हमने एक्वायर किया था तो 12 से 13 करोड़ का रेवेन्यू था। आठ महीने में उसका रेवेन्यू का अभी run rate is around 15 to 16 crore. Azmarda अगर देखा जाए, सैक्यूबिट्रिल वालसार्टन जो हमने हार्ट फेलियर के लिए पिल एक्वायर किया था, उसका monthly run rate was around six to seven crore, जो जबकि वो आज 10 से 11 करोड़ के आसपास है छह महीने में।
हम्म।
और हमने चार पीडियाट्रिक प्रोडक्ट एक्वायर किए थे डॉक्टर रेड्डी से, जो हमने जिसका जिसका yearly run rate was around 35 crore. This year we should be close to 45 crore. So इन तीनों एक्विजिशन ने अच्छा ओवरऑल हमारे लिए बढ़त हासिल की है इन टर्म्स ऑफ ग्रोथ।
ओके
और हमारा जो मंत्रा है एग्जीक्यूशन एक्सीलेंस का ऑन द फील्ड, वो हमारे फेवर में काम कर रहा है।
ओके।
अगर देखा जाए तो ऑर्गेनिकली अगर मैं बात करूँ दो मिनट के लिए, तो हमारे जो बड़े ब्रांड्स हैं रेंटेक, मेट्रोजिल, सिलाकार, निकार्डिया, वो भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उसमें भी अच्छा मोमेंटम है। लास्ट four to six quarters. और अगर आप बात करें एक्विजिशन का, we will continue to scan if there is any opportunity, opportunity available on the table, which is EBITDA accretive, because हम जो बिलीव करते हैं प्रॉफिटेबल ग्रोथ में। अगर आप देखें, हमने जो डील की है Razel की, हमने five times top line, four to five times top line pay किया है, बट अगर आप ईवी टू एबिटा रेशियो देखें तो that is around nine to ten times. So this is more EBITDA accretive. That is what we believe and our hypothesis in the company is invest to grow.
Okay
तो जो भी हम कमा रहे हैं, हम इन्वेस्ट कर रहे हैं कि कैसे आगे बढ़त हासिल की जाए।
okay, बिल्कुल valid point sir. Thank you so much sir Chopra sir, समय निकालकर हमारे साथ जुड़ने के लिए और कंपनी के पूरे फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के बारे में, पूरे प्लान के बारे में दर्शकों के दर्शकों को बताने के लिए। चलिए, J.B. Pharma का मैनेजमेंट था हमारे साथ, आगे की रणनीति पर फोकस करते हुए स्टॉक में जबरदस्त स्ट्रेंथ के साथ फिलहाल कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहा है। दो हज़ार पचपन के पास डेढ़ परसेंट की मजबूती दिख रही है। इसी के साथ CorporateRadar को हम यहीं रैप अप करते हैं, लेकिन आप बने रहिएगा Zee Business के साथ। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।